मलकू छुरी लेकर आगे बढ़ा और गाली देकर कहा, बजाना बंद कर रांझे। मैंने उसकी गाली के जवाब में और जोर से लाड़ा मारा।
क्यों?
जब बात गैरत पर आ जाती है तो मैं किसी की नहीं सुनता। मैंने कहा, मलकू तुझे जो चाकू मारना है मार, तू इधर चाकू मारेगा मैं ढोल पर लाड़ा मारूंगा। ये सुनते ही वो मुझ पर शिकारी कुत्ते की तरह झपटा। मैंने उसके पेट में लात मारी, उसने गुस्से में आकर मेरा ढोल फाड़ दिया।
फिर फिर क्या हुआ?
होना क्या था, इससे पहले कि मैं उसके हमले का जवाब देता सब लोगों ने मुझे ही पकड़ लिया। मीनू बाजी तो रोने लग गई। मुझे सखी पीर का वास्ता देकर वहां से जाने को कहा। उसे डर था कि कहीं मैं उसके भाई को मार मार कर बराबर ही ना कर दूं।
और रोशन कहाँ था उस वक्त?
वही था, और कहाँ था, बुज़दिल का बच्चा। चुपचाप खड़ा देखता रहा। उसे तो इतनी शर्म ना आई कि अपने उस्ताद के बेटे का साथ देता। वो तो अपने चाचे की तरफ हो गया था। वैसे तो बड़ी बातें करता है, लेकिन जब मौका आया तो मैदान ही छोड़ गया। रोशन की इस गद्दारी पर मेरा दिल बहुत दुख है मुकद्दस।
आने दो इसे, इसका चमड़ा उतार के तेरे ढोल पर ना चढ़ाया ना, मुझे कहना।